दोस्तों, क्या 2024 में मोदी सत्ता त्याग देंगे? क्योंकि लोकसभा की 543 सीटों के लिए अगले साल होने वाले चुनावों में अगर भाजपा को बहुमत प्राप्त नहीं होता है तो मोदी सत्ता से बाहर हो जाएँगे और विपक्ष की सरकार दिल्ली में काबिज हो जाएगी। ऐसा सत्य हिंदी पर छपी आर्टिकल के माने तो ये कहा जा रहा है कि जनता को विपक्ष से उसके पीएम चेहरे का नाम पता पूछना हाल फिलहाल के लिए बंद कर देना चाहिए। जो विपक्षी दल पटना के बाद बैंगलोर में जमा होकर भाजपा को सत्ता से हटाने की रणनीति पर विचार करने वाले हैं, हो सकता है कि उन्होंने अपना नया एजेंडा तैयार भी कर लिया हो। मोदी सत्ता नहीं छोड़ेंगे के सिलसिले में जनता के दो चार घटनाक्रमों पर बारीकी से बहस प्रारंभ कर देना चाहिए। पहली तो ये है कि महत्वाकांक्षी सेंट्रल विस्टा परियोजना के दूसरे कार्यों को रोका। सबसे पहले नया संसद भवन तैयार कराने के पीछे कोई तो जबरदस्त कारण होगा ही, ऐसा इस आर्टिकल में कहा गया है। वो क्या था? दूसरा ये कि देश का ध्यान इतनी चतुराई के साथ पवित्र सेंगोल अथवा राजदंड विवाद में जोत दिया गया कि किसी ने पूछा ही नहीं कि नए संसद भवन में लोकसभा की सीटों की संख्या 543 से बढ़कर 888 और राज्यसभा की 245 से 250 से बढ़कर तीन सौ चौरासी करने के पीछे का मंतव्य क्या हो सकता है। किसी ने इस पर ध्यान ही नहीं दिया कि बहुत चालाकी से राज्य जो नया सेंट्रल विस्टा बना है उसमें सीट्स बढ़ा दिए गए हैं। इन बढ़ी हुई सीटों का 2024 के चुनावों में क्या संबंध माना जाए? मोदी सरकार अगर सत्ता में वापसी की तैयारी में जोर शोर से जुटी है और नए संसद भवन की बढ़ी हुई सीटों में उनका कोई संबंध है तो हाल ही के कुछ घटनाक्रमों पर नज़र दौड़ाई जा सकती है। दोस्तों, इस पर अगर नज़र दौड़ाकर देखेंगे तो आपको सब समझ में आएगा। इन घटनाक्रमों में जदयू सांसद हरिवंश नारायण सिंह की पिछले दिनों बिहार के मुख्यमंत्री और विपक्षी एकता के सूत्रधार नीतीश कुमार के साथ पटना में हुई डेढ़ घंटे की बातचीत को भी शामिल किया जा सकता है। कोई तो महत्वपूर्ण विषय रहा होगा कि जदयू सांसद रहते हुए भाजपा के साथ, जी हाँ, भाजपा के साथ केंद्र में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले हरिवंश नारायण सिंह ने अरसे अरस बाद, बरसों बरस बाद नीतीश कुमार के साथ इतनी लंबा चर्चा करना जरूरी समझा। इतनी लंबी बातचीत इन दोनों के बीच हुई है। हरिवंश नारायण सिंह सबसे ज्यादा चर्चा में तब आए थे जब राज्यसभा की आसंदी पर उनकी उपस्थिति के दौरान विवादास्पद कृषि कानून से संबंधित विधेयक को सदन की स्वीकृति प्राप्त हुई थी। उसके बाद देश में जो कुछ घटित हुआ था उसकी स्मृति आज भी कायम है। काले कृषि कानून को वापस लेने की मांग को लेकर लंबे आंदोलन के दौरान 700 से अधिक लोगों को अपना बलिदान देना पड़ा था। जो गतिविधियां इस समय मौन रूप से चल रही है उन पर गौर किया जाए तो विधानसभा चुनावों में लगातार हो रही पराजयों के बीच भाजपा सरकार का अचानक से प्रेम देश की महिलाओं को लोकसभा में आरक्षण प्रदान करने के प्रति जाग उठा है।
क्या अचंभा नहीं व्यक्त किया जाना चाहिए कि मोदी सरकार का ये प्रेम तब जागा है जब नए चुनाव होने जा रहे हैं? पिछले नौ सालों में सत्ता भी नहीं हिली। पिछले नौ सालों में ऐसा कोई भी फरमान नहीं लाया गया। कोई तो कारण होगा ना। चर्चा है कि साल 2010 से या उसके भी पहले से लंबित यानी कि पेंडिंग पड़ा महिला आरक्षण विधेयक अब कभी भी पेश किया जा सकता है। मोदी सरकार महिला आरक्षण को लेकर मुद्दा बना सकती है और चुनाव में जो 2024 की तैयारी है उसमें ये बहुत अहम भूमिका माना जा सकता है। गौर करने वाली बात तो ये भी हो सकती है, क्योंकि पुराना विधेयक तब भी, जी हाँ, तब की संसद के अवसान के साथ लैप्स हो चुका था। नया विधेयक संभवतः पुराना वाला नहीं होगा, यानी महिलाओं को आरक्षण दिया जाना तो प्रस्तावित होगा, पर ना तो वर्तमान की 543 सीटों में से ही एक तिहाई पर और ना ही पूर्व में सुझाई गई प्रक्रिया यानी कि आरक्षित सीटों का राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के अलग-अलग क्षेत्रों में विक्रिय रोटेशनल आधार पर आवंटन के अनुसार होगा। गणित समझाया जा जा रहा है कि 2024 के चुनावों में भाजपा की सीट अगर कम भी हो जाए तो उसका वोट शेयर 2019 वाला ही कायम रहेगा, तब भी महिला आरक्षण सरकार की सत्ता में वापसी करा सकता है। कैसे बताया जाता है कि 543 सीटों पर तो चुनाव पहले की तरह ही होंगे, पर लोकसभा में महिलाओं के लिए 280 नई सीटें जोड़ दी जाएगी। इन 280 पर चुनाव नहीं होंगे। लोकसभा चुनावों में राजनीतिक दलों के राज्यों में भी जो वोट शेयर प्राप्त होगा उसी के अनुपात यानी कि उन दलों की महिलाओं को इन 280 सीटों में से स्थान मिल जाएगा। इसके लिए प्रत्येक दल को 280 महिलाओं की सूची प्राथमिकता के क्रम में सौंपनी होगी। मतलब ये कि राजद और जदयू अगर चाहेंगे तो वोट शेयर के आधार पर मिलने वाली पिछले तीन या मिलने वाली पिछले कुछ या सभी सीटें पिछड़ी जाति की महिलाओं को दे सकेंगे और ऐसा हक जो है वो दिलाया जा सकता है, क्योंकि पिछले विधेयक का सबसे मुखर विरोध लालू यादव के राष्ट्रीय जनता दल राजद और नीतीश कुमार के जदयू से पिछड़ी जाति की महिलाओं के हितों का मुद्दा बनाकर किया गया था। जिस तरीके का तर्क भाजपा के क्षेत्रों में चर्चा है, में है कि उसके अनुसार उन्नीस सौ चौरासी के चुनावों में भाजपा को सीट चाहे दो ही मिली थी, वोट शेयर के मामले में अगर बात की जाए तो कांग्रेस के बाद वही थी सबसे ज़्यादा वोट शेयर में। कांग्रेस का 404 सीटों के साथ वोट शेयर उनचालीस दशमलव दस प्रतिशत था, जबकि भाजपा का दो सीटों के बावजूद सात दशमलव चौहत्तर प्रतिशत वोट था। भाजपा तब छियानवे सीटों पर दूसरे क्रम में रही थी। इनमें से चौरासी पर भाजपा ने उन्नीस सौ नवासी में जीत प्राप्त की थी। तर्क ये भी है कि अनुपातिक प्रतिनिधित्व के आधार पर महिला आरक्षण होता तो उन्नीस सौ चौरासी में भाजपा की सीटें कहीं ज़्यादा होती। जो तर्क भाजपा की खुशहाली के संदर्भ में दिया जा रहा है, वही कांग्रेस को खुश करने के लिए वोट बांटा भी जा रहा है। समझाया जा रहा है कि 2019 के लोकसभा चुनावों में भाजपा को सैंतीस दशमलव पैंतीस प्रतिशत वोट शेयर पर 303 सीटें मिली थी, जबकि उन्नीस दशमलव उनचालीस प्रतिशत वोट शेयर प्राप्त कर दूसरे क्रम पर रहने के बावजूद कांग्रेस को सिर्फ बानवे ही सीट प्राप्त हुई थी। अगर आनुपातिक प्रतिनिधित्व के साथ मिली आरक्षण हो तो होता तो कांग्रेस की सीटों में भी बढ़ जाती और उसे विपक्ष का नेता बनने का हक भी मिल जाता। उपसंहार में भी यही कहा जा सकता है कि भाजपा मानकर चलने लगी है कि 2024 में उसकी सीटें काफ़ी कम होने वाली है, पर उसे यकीन है कि उसका वोट शेयर कर्नाटक की तरह पहले जैसा ही रहेगा। महिला आरक्षण के जरिए लंबे समय के लिए उसकी सरकार में वापसी हो सकती है। अब देखना यही रह जाता है कि महिला आरक्षण विधेयक कब, कैसे और किस शक्ल में पेश किया जा सकता है, कब इस पर जो है मोदी सरकार चर्चा करेगी और ये बिल लोकसभा और राज्यसभा में पेश हो जाएगा। शायद राज्यसभा में पहले ही पेश होगा। असली चुनौती भी वही है। कृषि कानून विधेयक का स्मरण कीजिए और नीतीश कुमार, केजरीवाल और केसीआर आदि के चेहरे आंखों के सामने तैराइए कि कैसे जो है उस वक्त जब काला कानून आया था तो ये दल उन तमाम लोगों के साथ, किसानों के साथ खड़े थे। और हरिवंश नारायण सिंह की नीतीश कुमार के साथ पटना में क्या चर्चा हुई होगी, इसका अनुमान लगाइए, ये समझ में आ जाएगा कि क्या राजनीति चल रही है। अमित शाह की चेतावनी और जांच एजेंसियों की क्षमताओं का ध्यान कीजिए और आखिर में मन की बात सुनिए कि 2024 के चुनावों के बाद सत्ता में वापसी के लिए भाजपा क्या-क्या कर सकती है। क्या विपक्षी पार्टियां सरकार के विधेयक का समर्थन कर देगी, नहीं करेगी तो देश की राजनीतिक स्थितियां क्या बनेगी। सोचकर ये भी देखिए कि लाडली बहनों की उपस्थिति से लेकर उज्ज्वला योजना जो 823 सदस्यीय नई लोकसभा कैसी नज़र आने वाली है। तो ये सब पर ध्यान दीजिए और 2024 की जो तैयारियां हैं उस पर भाजपा का क्या एम होगा, किस तरीके से भाजपा 2024 की तैयारी करेगी, क्योंकि जो बीजेपी 2014 और 19 में जिस कंडीशन में थी वो 2024 में नहीं है। और इन्हीं सब मुद्दों को आगे करके भाजपा शायद 2024 की तैयारियों में जुट सकती है, क्योंकि UCC civil uniform civil code का भी मामला बीजेपी की तरफ से दे दिया गया है। हालांकि विपक्ष इस पर पहले से ही मौन थी, चुप थी, लेकिन बार-बार विपक्ष को नाम लेकर के मोदी जी ने ये ऐलान तो कर दिया है कि उनका यूसीसी बिल लाने का जो सपना है, जो उनका सोच है, वो जग जाहिर हो गया है। इसी तरीके से महिला आरक्षण को लेकर भी भाजपा कोई ना कोई कड़ा स्टेप ले सकती है। हालांकि अगर इन तमाम मुद्दों को वो भुना नहीं पाई तो 2024 जीतना उनके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल होने वाला है। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया है, हमें कमेंट करके जवाब दीजिएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।